Dosto Aaj के इस video में हम बात करेंगे BPSC TRE 2 के तहत जो बहाली आपकी निकाली गई है दो अलग अलग डिपार्टमेंट में है। एक है शिक्षा विभाग में अध्यापकों के लिए है, जो कि करीब जो है उनहत्तर हजार के करीब में पुरानी नोटिफिकेशन थी, कुछ और भी सीटें इसमें आई है तो बहाली और भी बढ़ चुकी है। और एक और आपकी बहाली है वेलफेयर डिपार्टमेंट में, जो कि कल्याण विभाग की बहाली है, जिसके लिए भी आपकी आवेदन चल रही है। तो जो कैंडिडेट जब रजिस्ट्रेशन करते हैं तो उनसे रजिस्ट्रेशन का समय ही पूछा जाता है कि आप किस बहाली के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। अगर आपको शिक्षा विभाग के विद्यालय अध्यापक बनना है तो आप इस ऑप्शन के साथ टिक करेंगे, और किन्हीं को कल्याण विभाग के पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग के जो विद्यालय अध्यापक की बहाली है, प्रधानाध्यापक, उसके लिए अप्लाई करना है तो उनको इस ऑप्शन पर भी क्लिक करना है। तो काफ़ी सारे कैंडिडेट कल्याण विभाग के जो बहाली है उसके लिए भी आवेदन दे रहे हैं। तो आपको समझना होगा कि कल्याण विभाग का फॉर्म कैसे भरना है, कौन कैंडिडेट फॉर्म को भर सकते हैं, क्योंकि इसका क्वालिफिकेशन कुछ अन्य है और इसका क्वालिफिकेशन में कुछ अन्य डिटेल है वो मांगी जाती है। तो इसलिए पहले डिटेल को आपको समझना बेहद जरूरी है। हम इस video में प्रॉपर कल्याण विभाग की बहाली के बारे में बात करेंगे। नोटिफिकेशन की बात करें तो पुराने जो नोटिफिकेशन थे जिसमें एजुकेशन डिपार्टमेंट की बहाली है उनहत्तर हजार सात सौ छः पद है, और वही बात करें जो कि कल्याण विभाग की बहाली की तो नौ सौ छह पदों पर बहाली है। तो आप रजिस्ट्रेशन के समय इस ऑप्शन को अगर आप टिक करेंगे तभी आप लॉगिन करेंगे तो आपको ये ऑप्शन देखने को मिलेगा, वेलफेयर डिपार्टमेंट एप्लीकेशन फॉर्म। इसका फॉर्म आपको कुछ अलग भरना है, इसका अलग भरना है। पहले आप जिनका भी चाहे फॉर्म भरना उनको भर सकते हैं, लेकिन दोनों अलग-अलग आपको भरना होगा, इन बातों को ध्यान रखिएगा। तो इसके रिगार्डिंग एजुकेशन डिपार्टमेंट पे ऑलरेडी हमने video प्रॉपर बनाया है, उस video को देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी इस video में हम आपको वेलफेयर डिपार्टमेंट के बारे में बता रहे हैं, तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। आपके सामने इसका एप्लीकेशन फॉर्म खुलेगा। इस वाले पेज में कुछ आप छेड़छाड़ नहीं कर सकते, आपको सिंपली नेक्स्ट वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर कुछ जानकारी भरना होगा, जो कि यहाँ पर है विद्यालय अध्यापक के मूल कोटि, जो कि कक्षा सिक्स टू एट के अध्यापक की नियुक्ति हेतु शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक योग्यता जो भी रखी गई है, इनमें से आपके पास किस प्रकार की शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक योग्यता है वो आपको यहाँ पर क्लिक करेंगे तो बतानी होगी। देखिए समझिए, यहाँ पर इसमें पहला योग्यता है आपके पास या तो बीए या बीएससी की अगर डिग्री है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा, चाहे वो किसी भी नाम से जाना जाता हो, डीएलएड होता है, इसके अलावा भी कई सारे दो वर्षीय डिप्लोमा होता है, वो अगर आपने किया है। और यहाँ पर बताया गया है कि बिहार सरकार तथा केंद्र सरकार द्वारा कक्षा सिक्स से एट पढ़ाने के लिए शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी सिक्स टू एट के लिए आप जानते होंगे, बताया गया है कि आपके पास सीटेट पेपर टू क्वालिफाई होना चाहिए। तो अगर आपके पास इस प्रकार की योग्यता है तो आप फर्स्ट ऑप्शन को चुनेंगे।
अब दूसरा क्वालिफिकेशन दिया गया है कि न्यूनतम 50 प्रतिशत अंकों के साथ बीए, बीएससी एवं शिक्षा शास्त्र में वर्षीय स्नातक बोला गया है और ब्रैकेट में बीएड, मतलब कि एक वर्ष वाला अगर आपने बीएड किया है और बीए बीएससी से अगर आपने स्नातक किया है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ इसमें भी आपकी जो शिक्षक पात्रता परीक्षा होता है सीटेट पेपर टू आपको उत्तीर्ण होना जरूरी है, तो आप इस ऑप्शन को चुन सकते हैं। इनमें से जो आपके पास योग्यता हो आप उसे ही चुनिएगा। उसके अलावा देखिए तीसरा बताया गया कि न्यूनतम 45 प्रतिशत अंकों के साथ बीए बीएससी एवं शिक्षा शास्त्र में एक वर्षीय जो है आपका बीएड होना चाहिए, जो इस संबंध में समय समय पर जारी राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के अनुसार प्राप्त किया हो और यहाँ पर आपके पास शिक्षक पात्रता परीक्षा सीटेट पेपर टू भी आप उत्तीर्ण होना जरूरी है, तो आप इस ऑप्शन के साथ जा सकते हैं। अगला ऑप्शन है कि न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ अगर आपने बारहवीं पास किया है, साथ ही साथ आपने चार वर्षीय प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में स्नातक बी एल एड अगर आपने किया है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और सीटेट पेपर टू आपका जो है क्वालिफाई होना चाहिए। अब यहाँ पर दिया गया कि न्यूनतम 50 प्रतिशत अंकों के साथ अगर आपने बारहवीं पास किया है और चार वर्षीय जो ग्रेजुएशन के साथ इंटीग्रेटेड जो बीएड होता है, या तो आपने बीए या बीएससी के साथ बीएड किया होगा तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपके पास भी सीटेट पेपर टू भी होना जरूरी है। और एक और दिया गया है कि 50 प्रतिशत अंकों के साथ बीए बीएससी एवं एक वर्षीय बीएड अगर आपने किया है तो अप्लाई कर सकते हैं और आपका भी यहाँ पर जो सीटेट पेपर टू है वो क्वालिफाई होना चाहिए। तो इतने सारे क्वालिफिकेशन दिए गए हैं। यहाँ पर आपका जिस भी प्रकार की क्वालिफिकेशन है उसे चुनकर आप फॉर्म को भर सकते हैं और इस प्रकार की योग्यता अगर आपके पास है तभी आपको इस ऑप्शन को टिक करना चाहिए, अन्यथा ये ऑप्शन आप मत टिक करें। आप डायरेक्ट शिक्षा विभाग के अध्यापक के लिए आप अप्लाई कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट दो वर्षीय वाला बीएड किए हुए हैं तो उनके लिए ये फर्स्ट ऑप्शन ही बेटर होगा, इसके साथ आप जा सकते हैं। तो अपने अनुसार आप देख लीजिए, जो भी होगा उस ऑप्शन को आप यहाँ से चयन करिएगा। जैसे ही आप यहाँ पर सेलेक्ट उस ऑप्शन को करेंगे तो नीचे आएंगे तो उससे जुड़ा नीचे में आपको डिटेल मांगी जाएगी, जैसे आपने जो है वो कौन सा स्ट्रीम से किया है, आपने कब उत्तीर्ण किया है वो साल बताएंगे, आपके इंस्टीट्यूट का क्या नाम है, बोर्ड का या यूनिवर्सिटी का क्या नाम है, कितने नंबर आपको मिले हैं, कुल कितने का एग्जाम हुआ था, क्या परसेंटेज था, वो देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर बोला गया है कि अपलोड ग्रेजुएशन या इक्विवेलेंट डॉक्यूमेंट, मतलब ये जो डिटेल आपने दिया है उससे जुड़ा जो डॉक्यूमेंट है आपके पास ग्रेजुएशन का उसे अपलोड करें। तो यहाँ पर आप कोशिश करें अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो सर्टिफिकेट भी लगा सकते हैं, नहीं है तो आप मार्कशीट को आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी। इसका साइज 100 केबी में होना जरूरी है, इन बातों को ध्यान रखिएगा। तो यहाँ से अपलोड करने के बाद आप एक बार यहाँ से व्यू पर क्लिक कर कर अपनी डॉक्यूमेंट को जरूर व्यू कर ले, चेक कर ले कि वो सही में वही डॉक्यूमेंट है या नहीं है। फिर आपके पास जो नीचे क्वालिफिकेशन बताए गए हैं, अगर आपने एक वर्षीय बीएड किया होगा तो एक वर्षीय बीएड के बारे में बताया गया कि स्ट्रीम बताइए या सब्जेक्ट भी बता सकते हैं, उनका पासिंग ईयर बताएंगे, इंस्टीट्यूट का नाम, बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम, कितना नंबर मिला है, कुल कितने का हुआ था, क्या परसेंटेज था और उसका जो भी सर्टिफिकेट या मार्कशीट होगा उससे आप यहाँ पर अपलोड करेंगे। वही कोई कैंडिडेट अगर द्विवर्षीय डिप्लोमा किया होगा तो उनको अलग ऑप्शन मिलेगा। जैसे ग्रेजुएशन की जानकारी भरने के बाद नीचे में प्रारंभिक शिक्षा में दो वर्षीय डिप्लोमा की जानकारी भरनी है तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर जो डिटेल चुनेंगे उसके अकॉर्डिंग ही डिटेल यहाँ पर आपको पूछी जाएगी। अब यहाँ पर आपको नौ नंबर में पोस्ट प्रायोरिटी पूछी जाएगी कि आप पोस्ट की प्रायोरिटी दीजिए। जैसे ये कैंडिडेट सिर्फ सिक्स टू एट के लिए ही अप्लाई किए तो इनको एक ही ऑप्शन देखने को मिलता है। कोई कैंडिडेट अगर मान लीजिए नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ तीनों के लिए चुनते हैं तो तीनों का ऑप्शन मिलेगा। तो आप यहाँ पर एक, दो, तीन ऐसे करके आप यहाँ पर प्रेफरेंस उससे दे सकते हैं। अगर आपके पास एक ही ऑप्शन है, आपने एक ही कक्षाओं के लिए अप्लाई किया सिक्स टू एट के लिए ही, तो आप वहाँ पर वन ही डालेंगे, वैल्यू के तौर पर वन डालेंगे। या आपने नाइन टेंथ के लिए किया हो, इलेवन ट्वेल्थ के लिए किया हो तो वन डालेंगे। अगर आपने तीन ऑप्शन दिया तो फर्स्ट सेकेंड थर्ड के रूप में इसे डाल सकते हैं। उसके बाद एक ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा नेक्स्ट का, जिस पर क्लिक करना है। नेक्स्ट करते ही आपके सामने यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट चुनने का ऑप्शन आता है। यहाँ पर ध्यान रखेंगे जो भी कैंडिडेट डिस्ट्रिक्ट चुनते हैं एक बार आप चेक कर ले कि आपके जो डिस्ट्रिक्ट है या जो डिस्ट्रिक्ट आप देना चाहते हैं, जहां आप चाहते हैं कि आपका सिलेक्शन हो, तो वहां पर सीटें कितनी है, इस अकॉर्डिंग भी आप जानकारी को डालेंगे तो बेटर होगा। अपने अकॉर्डिंग देख ले आपको कौन सा डिस्ट्रिक्ट देना है, उससे आप यहाँ पर डालें। उसके बाद मैट्रिकुलेशन की सर्टिफिकेट नंबर बोली जाती है और इशू डेट बताना है। तो सर्टिफिकेट और मार्कशीट में अंतर होता है। सर्टिफिकेट बोला जा रहा है कि मैट्रिक का सर्टिफिकेट नंबर ही डाले और इशू डेट आप डाले, सर्टिफिकेट के ऊपर में मिल जाएगा और उससे पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करें। यहाँ पर बारह नंबर में बोला गया कि उम्मीदवार का एक शारीरिक पहचान चिन्ह बताइए, उनके शरीर में कोई भी ऐसा निशान हो, चाहे वो कटा का हो, जला का हो, तो वो आप बता सकते हैं। यहाँ पर नहीं है तो नो मार्क भी लिख सकते हैं, तो यहाँ पर आप डिटेल को जरूर बताएं। अब यहाँ पर उनका लाइव फोटो कैप्चर करना होगा। तो देखिए लाइव फोटो कैप्चर करें तो पीछे में इस प्रकार का व्हाइट जो बैकग्राउंड है उसका उपयोग करें या व्हाइट पर्दा आप रखें। कैंडिडेट को यहाँ पर आप सामने खड़ा करें और यहाँ पर क्लिक here capture image मिलता है उस पर क्लिक करें। फोटो अगर गड़बड़ आ जाता है तो रिटेक भी आप कर सकते हैं। यहाँ पर इमेज आपका सफलतापूर्वक आएगा, सिग्नेचर इंग्लिश और हिंदी में यहाँ से आपको अपलोड कर देना है और सिंपली नीचे आना है, यहाँ पर घोषणा देना है। एक बार प्रीव्यू वाले विकल्प पर जरूर क्लिक करिए और पूरी डिटेल को एक बार मिलान कर लीजिए कि कोई डिटेल गलत तो नहीं है। कोई डिटेल गलत है तो सुधार करें, सभी डिटेल सही है तो सबमिट पे क्लिक करें, इस वाले विकल्प पर क्लिक करें और यहाँ पर आपको एक रेफरेंस नंबर मिलता है उसे नोट डाउन करें, री लॉगिन पर क्लिक करें। री लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा यूजर नेम डालने का, पासवर्ड डालने का, उससे डालने के बाद कैप्चा को डालकर लॉगिन करें और अपना प्रिंट निकालकर अपने पास सुरक्षित रख ले। तो ये ओवरऑल पूरी जानकारी थी कल्याण विभाग पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग विद्यालय अध्यापक प्रधानाध्यापक के लिए फॉर्म को फिल करने का। मैंने कंप्लीट प्रोसेस आपको इस वीडियो में लाइव बताने की कोशिश किया ताकि आप पूरी जानकारी को समझ पाए और कैसे फॉर्म को भरना वो भी आप क्लियर हो पाए। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर जरूर कर दे और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें इस प्रकार की लगातार अपडेट के लिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।